नमस्ते, आप सभी का स्वागत है आज के इस कार्यक्रम में। और आज हम बात करने जा रहे हैं एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट की। कुछ लोग कह रहे हैं कि ये एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट नहीं है, ये एक्सटेंशन डायरेक्टरेट है, यानी कि भारतीय जनता पार्टी का एक्सटेंशन हो गया है इसमें। और हमारे साथ बात करने के लिए हैं Harsh Kumar जी। Harsh Kumar जी, आपका स्वागत है।
नमस्कार जी।
तो ये ईडी साहब हाइपर एक्टिव हो रही है, आपके पत्रकार बंधुओं को भी नहीं छोड़ा, न्यूज़ क्लिक वालों को पकड़ लिया, संजय सिंह को भी नहीं छोड़ा। संजय सिंह ने तो बाकायदा उनको नोटिस भेजा था और चैलेंज दिया था, तो भी उसको इसके बाद भी उसके ऊपर कोई असर नहीं।
उन्होंने तो सीबीआई के डायरेक्टर को चैलेंज किया था। जी। हम्म।
हाँ, उनको भी चैलेंज किया था और बाकी भी बड़ा। तो ये जो न्यूज़ क्लिक वाला मामला है ये तो बड़ा विचित्र दिख रहा है। अब तो पूरा प्रेस क्लब ऑफ इंडिया जो है वो चिट्ठी लिख रहा है सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को। आखिरकार क्या मामला है?
देखिए क्या है कि यहाँ पे दिल्ली में वामपंथियों का एक अड्डा है, प्रेस क्लब ऑफ इंडिया, और पिछले दो दिनों से वहाँ बड़ी गहमा गहमी है।
हम्म।
कल अगर आप इस समय हमारे, हम कल दोपहर के समय अगर बात कर रहे होते तो यहाँ बड़ा जमावड़ा था और सब लोग पहुँचे हुए थे। वो जो उनको पकड़ा गया था, एक दो उनमें से भी लोग भी गए थे, शायद अभिसार तो गया नहीं था, बाकी और सब लोग गए थे और अरुंधति राय, ये सब लोग बुलाए हुए थे। तो आज मैंने देखा उसमें द प्रिंट, द क्विंट, ये जितने भी द वायर, न्यूज़ लॉन्ड्री, इन सब पे आज इन सब के इंटरव्यू चल रहे हैं। ये सब इनका जो एक नेटवर्क है, देखिए इनकी खास बात ये है संजय जी कि ये एक दूसरे के लिए खड़े बड़े आसानी से हो जाते हैं। अगर सुधीर चौधरी फंसेगा या कोई और फंसेगा तो, और यहाँ पे कोई ऐसा दिल्ली में ऐसा कोई ठिकाना नहीं है कि वहाँ पर ये जितने सो कॉल्ड नेशनलिस्ट पत्रकार हैं उनके लिए इकट्ठे हो जाएं या कोई मार्च निकालने लगे, कोई नहीं निकालेगा ये। इन वामपंथियों की सबसे बड़ी पहचान यही है कि ये खासियत है बल्कि इनकी, कि जब इनके ऊपर कुछ होता है मामला तो ये सारे के सारे एक साथ उठ, उठाते हैं और इनका जो जेएनयू से इन्हें ट्रेन किया जाता है वो धरने के लिए, नारेबाजी के लिए, उसके ये बड़े, उसके लिए बड़े मशहूर हैं। इसका ये बड़ा खास खास बात है इनकी ये। और देखिए न्यूज क्लिक वाला जहां तक ये मामला है, इसमें एक बात बड़ी स्पष्ट हुई है कि ये जो वर्टिकली जो दो पार्ट में बटे हुए हैं पत्रकार, उसमें एक बड़े धड़े का ये कहना है, इस, इस न्यूज क्लिक वाले मुद्दे पर वामपंथी भी बट गए हैं, आपको मैं बताऊं।
अच्छा।
हाँ, इसमें जैसे राहुल देव हैं,
हम्म।
हम्म।
राहुल देव जो है सीनियर मोस्ट हैं, जैसे उर्मिलेश जी को इसमें ले जाया गया था, सबसे ज्यादा लोग इस बात से परेशान है कि उर्मिलेश जी को क्यों ले जाया गया, कि बड़े सीधे हैं, बड़े हैं, वो अलग बात है कि वामपंथी हैं, दो कमरों के फ्लैट में रहते हैं, वार्ता लोक गाजियाबाद में जहां पत्रकारों के फ्लैट्स हैं वहां पे रहते हैं, तो इस बात को लेकर काफी लोगों ने कहा।
हम्म। हम्म।
लेकिन राहुल देव ने आशुतोष के शो पे आकर सीधे ये कह दिया कि भाई देखिए, अगर चाइना से पैसा लिया है इन लोगों ने और उसमें एफसीआर है या किसी इसका उल्लंघन हुआ है तो जांच बिल्कुल होनी चाहिए और इसका मैं पक्षधर हूं, और जिसने पैसा लिया है, जिसके अकाउंट में आया है, उसके खिलाफ भी जांच होनी चाहिए।
हम्म। अरे लीजिए।
इस बात इस बात को लेकर जो है कतई इसमें कोताही नहीं है।
हम्म।
उन्होंने सिर्फ ये बात कही राहुल देव ने कि देखिए, इसमें जो फ्रीलांसर हैं, जो दिहाड़ी पे काम करते हैं या कॉन्ट्रेक्चुअल हैं, मंथली बेसिस पे काम करते हैं कि आपको इतने वीडियो करने हैं या इतने आर्टिकल लिखने हैं, तो उन उन लोगों की तो इसमें कोई गलती है नहीं। इन लोगों को इसमें क्यों पकड़ा जा रहा है, ये सारी इन लोग इनकी एक मेन मेन सोच है। इसमें भी दो ओपिनियन बन गए हैं और इस इस बात को लेकर दूसरा वर्ग जो है वो कह रहा है कि नहीं साहब, उन उन्हें क्यों पकड़ा जाए, उन उन लोगों ने आर्टिकल लिखे हैं तो निश्चित रूप से उन्हें कहीं से डायरेक्शंस मिली होंगी, उन्हें किसी ने कहा होगा कि भाई आपको इस चीज पर लिखना है, इस पे लिखना है। अब जैसे अभिसार है, अभिसार ने खुद अपने वीडियो में ही अपना सारी कहानी बता दी। उसने ये कहा कि 2018 में मैं इससे जुड़ा न्यूज क्लिक से, और उस समय मुझे एक लाख के करीब पर मंथ मिलते थे, और पिछले महीना जो मेरा आया है 2022-23 का जो मेरा इसमें हिसाब आया है न्यूज क्लिक का, वो दो लाख चौंतीस हजार रुपए पर मंथ है, तो उसका भी जस्ट डबल हो गया उससे।
हम्म।
तो यहाँ पे कुछ लोगों ने सवाल ये उठाए हैं कि मामला ही दो, 2021 से शुरू हुआ, 2018, 19, 20 में तो ये न्यूज क्लिक ऐसे ही चलती रही, कोई नहीं पूछ रहा था, लेकिन जो फंडिंग आई है वो 2020-21 से ही आनी शुरू हुई है। और वो नोवेल राय, जो नोवेल राय सिंघम है जो बाहर रहता है, वो बहुत बड़ा बताते हैं कि वहाँ का कारोबारी है, बिजनेसमैन है, वो जेएनयू से ही पढ़ा हुआ है। मैंने इन दो लोगों पे काफी जानकारी निकालने की कोशिश की, इन लोगों के दो सीधे किसी पत्रकारों से संपर्क नहीं मिले। एक तो प्रबीर पुरकायस्थ, इनकी ज्यादा पत्रकारिता की कोई बैकग्राउंड पता नहीं लगती, जो इसका संपादक है न्यूज क्लिक का, और वो जो नोवेल राय सिंघम है उसका सिर्फ इतना पता लगा कि वो जेएनयू से कभी पढ़ा था और एटीज नाइनटीज में बाहर चला गया अमेरिका, अच्छा खासा पैसा कमाया, फिर वहाँ चाइनीज।
नहीं नहीं नहीं, नेविल राय सिंघम का तो मैं बता देता हूँ आपको कि नेविल राम सिंघम के जो पिता थे वो वहाँ पर जो ग्रुप्स हैं वो दो तरह के क्रिश्चियन ग्रुप्स हैं।
एक सिंगलीज ग्रुप है वहाँ पे क्रिश्चियन का और एक तमिल ग्रुप है। और जो तमिल क्रिश्चियन ग्रुप है वो भी जो उनके जो कम्युनिस्ट थे वो रशिया से एलाइड थे और जो सिंगलीज जो कम्युनिस्ट थे वो चाइना से एलाइड थे।
हम्म।
और इनके जो पिताजी थे वो बर्मा में बिजनेस करते थे जाके और बर्मा में उनकी चाइनीज़ कम्युनिस्ट पार्टी से बहुत नज़दीकियाँ थी।
हम्म।
और उसके बाद ये श्रीलंका के हैं मूल निवासी, बाद में जाके अमेरिका में बसे हैं। तो ये जो इनके पुराने लिंक थे और उसके बाद फिर ये अमेरिका में बाकी जो बिजनेस विजनेस है वो तो आप सामने देख रहे हैं। तो इनके पुराने लिंक्स हैं, ये बहुत पुरानी फैमिली, बहुत पुरानी बिजनेस फैमिली है श्रीलंका की।
हम्म हम्म। नहीं, लेकिन नोबेल राय सिंघम का कोई इस तरह का यहाँ भारत में इस तरह का दखल जो है ये न्यूज क्लिक के मार्फत अभी देखने में मिला है। पहले इनका इंटरेस्ट नहीं था।
वो तो इसलिए क्योंकि वो चाइनीज़ कम्युनिस्ट पार्टी से उनका लिंक है।
हाँ, चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी से।
जो अब उन्होंने किया है वो पूरी तरह से चाइनीज़ कम्युनिस्ट पार्टी के बिहाफ में किया है।
हाँ, वो पैसा मिला, उन्होंने कहा कि और जो साउथ एशिया है उसमें मीडिया को कंट्रोल करना है। अभी ये तीन साल पहले ये सिलसिला शुरू हुआ है और इसमें कोई कोई भी इसमें हिडन एजेंडा नहीं है। और न्यूयॉर्क टाइम्स की रिपोर्ट में भी ये साफ लिखा हुआ था कि उसने उदाहरण दिया था बाकायदा इसका कि ये इस ये लोग जो है इनको पैसा मिलता है, ये साउथ के जितने भी कंट्रीज हैं उनमें करते हैं एशिया के, और इंडिया में उन्होंने इसका एक लाइन का रेफरेंस दिया था कि जैसे कि इंडिया में न्यूज क्लिक को इससे फंडिंग मिल रही है। वही बात निशिकांत दुबे ने पार्लियामेंट में भी कही थी। लेकिन मेरा कहने का मतलब यही था कि इनका यहाँ कोई पत्रकारिता से कोई सीधा किसी का दोस्ती यारी संबंध ऐसा कुछ नहीं था कि यहाँ किसी के साथ इनकी उठ बैठ हो। आ, मैंने तमाम लोगों से बातचीत की, इन लोगों की मैं डिबेट्स भी कई दिन से सुन रहा हूँ कि ये सब लोग क्या बात कर रहे हैं, जितने भी वामपंथी हैं, किसी ने ये नहीं बताया।
हाँ, लेकिन इनकी ईमेल वगैरह तो सारी ईमेल वगैरह तो सारी पब्लिक में आ गई थी ना।
हाँ, वो पब्लिक में आ गई थी, उसमें तो कम्युनिस्ट पार्टी है, प्रकाश करात, वृंदा करात, वो सब लोगों से कम्युनिकेशन हुआ। और देखिए इस न्यूज क्लिक से ही खास तौर से क्यों हुआ, न्यूज क्लिक में ही वो सीताराम येचुरी का एक स्टाफ वाला है, वो भी नौकरी करता है, उसका बेटा भी। सीताराम येचुरी के घर भी तो ईडी गई थी कल परसों जब ये छापे लगे थे, वहां भी उस, वो ये सब लोगों का क्या होता है कि अपने लोगों को सेट करा देते हैं, जैसी मानसिकता के लोग हैं उसी तरह के लोगों को ये सब जगह सेट करा देते हैं।
हम्म।
तो खैर बहरहाल इसमें यहाँ जो दिल्ली का मीडिया है उसमें प्रबीर पुरकायस्थ के बारे में भी कोई किसी के खास कोई खास लिंक्स नहीं है, इससे किसी को सहानुभूति नहीं है कि साहब प्रबीर पुरकायस्थ को बंद कर दिया गया, सात दिन की रिमांड पे ले लिया गया, उससे किसी को दिक्कत नहीं। अब तो सुनने में आ रहा कि इनके जो कुछ नक्सली संबंध जो हैं वो भी इसमें धीरे धीरे वो वाला एंगल भी आ गया है, जो इसमें एफआईआर दर्ज हुई है उसमें नक्सली एंगल, वो गौतम नवलखा, एल्गार परिषद, वहां तक कहानी पहुंचने लगी है अब तो, कि वहां से कहीं से शुरुआत हुई थी ये जुड़ाव जो इनका है। बहरहाल दिल्ली में ये पत्रकार जो हैं इस बात से ज़्यादा नाराज़ हैं कि अभिसार शर्मा जैसे लोग ये जो कॉन्ट्रेक्चुअल हैं, पर वीडियो के हिसाब से उनके लिए काम करते हैं, इन्हें क्यों उठाया गया इस तरीके से। हालाँकि इनमें से किसी को भी अरेस्ट नहीं किया है। यूआपा भी जो लगाया गया है वो उन्हीं पे लगाया गया है, जो उसका एचआर हेड था जो रिक्रूट करता था इन लोगों के लिए, और मेन प्रबीर पुरकायस्थ, फिलहाल उन्हीं को अंदर किया गया। लेकिन सुनने में यह आया है कि इन लोगों में से जिनको पहले दिन पूछताछ के लिए ले जाया गया, इनमें से कुछ और को दोबारा भी बुलाया जाने वाला है आजकल में ही अभी, लेकिन ये कंफर्म खबर नहीं है इस समय यहाँ पे। तो बहरहाल यही है कि अभी तो लीपा पोती टाइप की पोजीशन है और सब लोग समझ नहीं पा रहे हैं कि आखिरकार इसमें क्या हुआ है। जो लोग इनके समर्थन में भी आ रहे हैं वो ये करते हुए भी हिचकिचा रहे हैं कि भाई कहीं ऐसा ना हो कल सही मायने में मामला कुछ ऐसा ही निकल आए। और फिलहाल जो इनका ऑफिस बनाया हुआ है इन्होंने यहाँ साउथ दिल्ली में, वहां पर तो ताला लगा ही दिया गया है। अभी दो दिन से जो इनके वीडियोस वगैरह तो किसी का आया नहीं है, कुछ खबरों के लिंक्स वगैरह Twitter वगैरह पे इन्होंने शेयर किए हैं। तो न्यूज़ क्लिक का काम भी दो तीन दिन से लगभग बंद है। जितने पैंतालीस सैंतालीस के करीब लोगों से पूछताछ हुई तो काफी छिन्न भिन्न हो गया है इनका ये मामला। लेकिन इसे इसे लेकर जो मेन मुद्दा है वो यही है कि यहाँ के जो पत्रकार हैं दिल्ली के, खासतौर से वामपंथी वाले, ये इन सब इन सब लोगों में एक, हाँ, इन इनमें जो है एक एक राय नहीं बन पा रही है।
लुटियंस मीडिया,
एक जो वर्ग है वो इनमें ये कह रहा है कि नहीं भाई हो सकता है कि ऐसा हुआ हो, और दूसरा वर्ग ये कह रहा है कि चलो हुआ भी है तो कोई बात नहीं, लेकिन इन लोगों से पूछताछ क्यों की गई है। अब देखिए इनका तर्क, आप आप तो इन इन सब मामलों के जानकार हैं। अब इनका तर्क ये देखिए कि लिखने वाले को क्यों पकड़ा जाए या फ्रीलांसर को क्यों पकड़ा जाए। अब आप ये बताइए, अगर कोई शख्स किसी से ये कहता है कि भाई मुझे फला आदमी की रेकी करके दो, ये कितने बजे घर से निकलता है, कितने बजे ऑफिस पहुंचता है, कितने बजे फिर वहां से जाता है, किसके थ्रू जाता है, और कल को अगले दिन उस आदमी की हत्या हो जाए या कोई आतंकवादी हमला वहां हो जाए, तो जो बीच में रेकी करने वाला है या जिसकी गाड़ी में वो बैठ के गया, उन सबसे पूछताछ होती है, उन सबको पकड़ा ही जाता है। तो लपेटे में तो सब लोग आएंगे ही। जी
करेक्ट। और साथ में संजय सिंह और जो है वो लपेटे गए।
हाँ, संजय सिंह का ये अचानक ही हुआ है, और उसमें चूंकि दो गवाह, वो जो आईएसआरसीपी वाले हैं उनका बेटा और एक ये दिनेश अरोरा, ये दो लोगों ने जो है जिस तरीके से अपने बयान दिए हैं और गवाह बने हैं ये लोग, उसके बाद से ये लेटेस्ट डेवलपमेंट हुआ है। और संजय सिंह का तो मामला मुझे इसलिए भी शुरू से ही लग रहा था क्योंकि आपको याद होगा कि संजय सिंह ने घर के बाहर पोस्टर लगवा दिए थे कि ईडी का स्वागत है फक्कड़ हाउस में।
आपने देखे हो सोशल मीडिया पे कल भी वो बड़ी चल रही थी तस्वीरें। ये लगभग दो महीने पहले अगस्त अगस्त के आसपास की बात है, जुलाई अगस्त की। इन्होंने अपने घर के बाद एक बहुत बड़ी फ्लैक्स लगाई थी कि ईडी का स्वागत है फक्कड़ हाउस में इस तरह से। तो संजय सिंह को पहले से ही डाउट था कि नाम उसका आना है, क्योंकि उसमें जो एक करेक्शन वो जो तीन चार चार्जशीट फ़ाइल की थी उसमें ईडी ने, उसमें से एक करेक्शन में वो राहुल सिंह जो एक्साइज कमिश्नर थे उनकी जगह गलती से संजय सिंह टाइप हो गया था वहाँ। तो उसको करेक्शन करने के लिए उन्होंने उसका करा था कि साहब नहीं, वो राहुल सिंह पढ़ा जाए, संजय सिंह ना पढ़ा जाए। तो तब से संजय सिंह, राघव चड्डा, इन सबने ये कहानी बना दी थी कि हमारा नाम तो फर्जी डाला गया था, अपनी गलती ईडी ने खुद ही मान लिया, जबकि उसका तीन जगह और भी नाम था उसमें, चार जगह कुल उसका नाम आया था संजय सिंह का। और ये जो अभी मामला है, जैसे हम डिस्कस भी कर रहे थे कि सुप्रीम कोर्ट ने तो कह दिया गया कि इसमें आम आदमी पार्टी को क्यों नहीं पार्टी बनाया जा रहा, जब फंडिंग का ही मामला आ गया, सारा पैसा पार्टी के फंड में ही ले रहे हैं, फिर तो आम आदमी पार्टी ही इसमें संदेह के घेरे में आ जाती है। तो संजय सिंह वाला मामला तो है, इसमें तो गंभीरता से है। कल तो रात में अरविंद केजरीवाल भी गए थे वहां शोक जताने के लिए और सभी लोग पहुंचे हुए थे, प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की, बाद में मीडिया से भी बात की, हंगामा भी हुआ। आज दिल्ली में प्रदर्शन हो रहा है, मुंबई में भी प्रदर्शन कर रहे हैं आम आदमी पार्टी वाले, हंगामा कई जगह चल ही रहा है। मुझे लग रहा है कि अभी चलेगा मामला और मुझे तो पता नहीं क्यों लग रहा है कि अगले एक दो दिन में कुछ और गिरफ्तारियां होने वाली हैं अलग अलग राज्यों से अलग अलग लोगों की भी, चाहे वो पॉलिटिकल हो या नॉन पॉलिटिकल।
आज भी चल रही है बहुत सारी रेट्स, मैंने सुना।
जी, आज भी तीन चार जगह रेड है, तमिलनाडु में है, पश्चिम बंगाल में है, कई जगह पे खबरें हैं, शायद छत्तीसगढ़ में भी हैं, एक दो जगह आईटी के लोग भी पहुंचे हुए हैं। तो चल रहा है घटनाक्रम तेजी से।
तो ये चार्ज ये भी लग रहा है भारतीय जनता पार्टी पे कि भारतीय जनता पार्टी इस एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट को एज बीजेपी एक्सटेंशन डायरेक्टरेट इस्तेमाल कर रही है। ये आ, हमारे लुटियंस मीडिया वाले भी कह रहे हैं और ये हमारा पॉलिटिकल क्लास भी कह रहा है, आम आदमी पार्टी वाले धरना प्रदर्शन करके यही कह रहे हैं। इनमें कितना दम है?
हाँ, तो वो तो कहेंगे ही, अगर एक साथ से इस तरह से कार्रवाई होंगी तो बिल्कुल कहेंगे वो तो। और देखिए, सबसे बड़ा आसान शब्द तो इसके लिए पॉलिटिकल वेंडेटा है, उसे कह देते हैं सब लोग, वो सब लोग इस्तेमाल करने लगे, अब तो उसको पत्रकार भी इस्तेमाल करने लगे, नेता लोग भी इस्तेमाल करने लगे, क्योंकि पहले कभी इस तरह से ईडी प्रोएक्टिव रही नहीं जितनी अब है। और मोदी जी ने कई बार जब ऐलान कर दिया अपनी जनसभाओं में, मुझे लगता है कि लोग मोदी जी जो है इस बारे में कई बार हिंट दे देते हैं पहले। उन्होंने कई बार ये कहा कि ये जो परिवारवादी वंशवादी पार्टियां हैं, भ्रष्टाचारी पार्टियां हैं, इन सबको सबक सिखाया जाएगा। तो उसमें कहीं ना कहीं चीजें कुछ ना कुछ छिपी हैं, संकेत तो पहले से ही है, लेकिन ये समझ नहीं पा रहे थे लोग। हाँ, ये जरूर है कि जिस तरीके से अचानक गतिविधियां बढ़ी हैं, वो निश्चित रूप से थोड़ा सा चौंकाने वाला ज़रूर है कि अचानक इतनी तेज़ी गति कैसे आई, इतनी तेज गति कैसे चल रही
यही यही तो बात हो रही है कि ये <laughs> अचानक जो है भाई इन लोगों ने तो संजय मिश्रा को हटवा लिया, लेकिन उनके हटने से भी कोई अंतर तो पड़ा नहीं।
हम्म, हम्म। हाँ, लोग ये सोच रहे, इन, इन लोगों का तो ये मानना था कि साहब संजय मिश्रा ने ही कोई लंबा चौड़ा प्लान बनाया हुआ है। दरअसल क्या है कि अमित शाह की जो वर्किंग है उसमें मुझे लगता नहीं कि अमित शाह से ऊपर निकल के कोई प्लान बना सकता है। तो प्लान तो ऊपर से बना हुआ है। अब इसमें संजय मिश्रा आ जाएं, ए बी सी डी कोई आ जाए, मैं आ जाऊं, आप आ जाओ, तो ये चीज़ें आसानी से रुकने वाली है नहीं। मुझे लगता है 2024 चुनाव तक भी ये ऐसे ही चलने वाला है मामला सारा का सारा।
तो इसमें एक जो आम आदमी पार्टी के ऊपर जो इस समय संजय सिंह के ऊपर जो ये गाजगिरी है, आ, मेरा मानना यह है कि यद्यपि आज यह सूचना आई है कि कल सुप्रीम कोर्ट के ऑब्जर्वेशन के बाद में कि इसमें आपके ईडी ने आम आदमी पार्टी को क्यों नहीं इसमें अक्यूज्ड बनाया, तो आज वो इन्फॉर्म कर रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट को इन्फॉर्म कर दिया है, एफिडेविट दे दिया है कि भाई वो ईडी को भी आरोपी बना रहे हैं।
आम आदमी पार्टी।
मेरा ये मानना है कि ये जो केजरीवाल का जो सारा का सारा मामला है और ये जो केजरीवाल को झेलना पड़ रहा है, उसके पीछे भी कुछ राजनीति तो है। संभवतः यह राजनीति है कि भाई आप कम से कम अगर राजस्थान और मध्य प्रदेश में जोरी जो, जोर लगा के लड़ते रहोगे तो बचे रहोगे, और दिल्ली और पंजाब में कांग्रेस से गठबंधन नहीं करोगे तो बचे रहोगे। क्या ये कारण नहीं था कि जिसके कारण जो है आज तक इन्होंने आम आदमी पार्टी को, केजरीवाल को अभी डायरेक्ट अक्यूज्ड नहीं बनाया है?
देखिए, केजरी आम आदमी पार्टी को एक्यूज बनाने का मतलब तो सीधे फिर केजरीवाल का ही नंबर है, सारी चीजें तो वहीं पे आ जाती हैं अंत में। और अब आप कायदे से ये भी बताइए कि अब बचा ही कौन है आम आदमी पार्टी में? किसी को तो जो इनकी फर्स्ट सेकंड थर्ड लेयर है वो सब तो इन्होंने कर ली है पहले से ही खत्म। और देखिए क्या हो रहा है कि आपको याद होगा जब सत्येंद्र जैन का नंबर लगा था तो सत्येंद्र जैन को उस समय हिमाचल प्रदेश का प्रभारी अरविंद केजरीवाल ने बनाया था, हिमाचल प्रदेश चुनाव का प्रभारी बनाया था उन्हें, और उन्होंने कहा था कि सारा फाइनेंस आपको देखना है इसका। तो मुझे लगता है कि इस इस तरीके से कड़ियां जुड़ी हुई हैं ये।
कि सत्येंद्र जैन का नंबर तब लगा हिमाचल प्रदेश के चुनाव से पहले, उनका मामला सामने आया हेल्थ डिपार्टमेंट का, फिर मनीष सिसोदिया और उधर भगवंत मान के साथ लगातार पंगा चल ही रहा है वहाँ पे, वहाँ तो कांग्रेस वालों ने मोर्चा खोला हुआ है उसके खिलाफ। अंत में बसते हैं अरविंद केजरीवाल। और मैं, मुझे एक मेरे मित्र हैं, वो तो यही कहते हैं हमेशा जब भी मैं उनसे बात करता हूँ इस बारे में, पत्रकार ही हैं, उनका कहना है कि अर्जी 2025 में आम आदमी पार्टी खत्म हो जाएगी, आप लिखवा के ले लो मेरे से। वो बार बार यूं ही कहते हैं मेरे से। और मैं जब अपने शो पे कहता हूँ तो लोगों को यकीन नहीं होता कि यार ये ऐसा कैसे संभव है, लेकिन वो बताते हैं सारे तथ्य कि देखिए आप ऐसे ऐसे होगा। पंजाब, पंजाब में भगवंत मान अपना अलग हो ही जाएगा, वो अपनी कहानी अलग चला रहा है, वो इसके कहने सुनने में अब चल नहीं रहा है। और राघव चड्ढा की वो सुनता नहीं है भगवंत मान। और यहाँ अब जिस तरह की परिस्थितियां बनी रही हैं, संजय सिंह का अंदर जाना, इसके बाद तो फिर केजरीवाल का ही नंबर है। और इसमें देखिए एक, एक और बड़ा बदलाव हुआ है अभी पिछले पंद्रह दिन में, जब ये सारे कांग्रेस वाले और सब लोग कहने लगे थे कि वहां पे तेलंगाना में बीआरएस के साथ सेटिंग हो गई है बीजेपी की, और के के कविता को एक बार बुलाने के बाद दोबारा नहीं बुलाया, के कविता को भी बुलाया गया है।
हम्म।
के कविता ने तो छूट मांगी थी कि मुझे दस दिन का समय दिया जाए, अभी शायद नई डेट नहीं मिली है उन्हें, उन्हें नोटिस हो ही चुका है, उन्हें तो पिछले हफ्ते ही बुला लिया गया था के कविता को। तो पहला बदलाव तो
हाँ, और इसमें यह भी कहा जा रहा है, एक ये भी इसी है जो आपने जो बीआरएस वाली बात कही, इसमें एक बात और भी कही जा रही है कि बांडी संजय को भी बीआरएस से समझौते के तहत हटाया गया।
हाँ वो तो है, वो तो बीआरएस से समझौते के तहत हटाया गया, क्योंकि जो खासतौर से एक तो ये जो इटेला राजेंद्र वगैरह छोड़ के आए थे, एक तो इनके साथ बनी नहीं रही थी, ये भी सारे बीआरएस से आए हुए हैं, और बीआरएस पे वो हमलावर भी बहुत ज्यादा था। बीजेपी ने तो इसको इस, इस चक्कर में अपना मुझे लगता है कि तेलंगाना खो ही दिया है बिल्कुल, वहां पे चांस कुछ बन ही नहीं रहा। विधानसभा चुनाव के लिहाज से तो बीजेपी के कोई चांसेस वहां नजर ही नहीं आ रहे, तीसरे चौथे नंबर पर पहुंचती नजर आ रही है वहां तो भाजपा। तो बांदी संजय कुमार जैसे एक्टिव आदमी का हटाना,
और ये बड़ा बड़े आश्चर्य की बात है क्योंकि वो तमिलनाडु में उन्होंने एआईएडीएमके से अपना अलायंस तोड़ने की कीमत पर भी अन्नामलाई को सपोर्ट किया, और यहाँ बांडी संजय जो है, जो एक प्रकार से बीजेपी को नंबर दो पर ले आए थे, उनके पैरों के नीचे से जमीन खींच ली।
हाँ। हम्म। हम्म। नहीं, लेकिन उसके बावजूद भी देखिए ये अंडरस्टैंडिंग तो समझ में आती है, लेकिन के कविता को समन होना ये भी तो एक शिफ्ट है फिर एक बार नया। और फिर अभी परसों जाके नरेंद्र मोदी जी का वहां ये कह देना कि ये बीआरएस, ये तो केसीआर तो एनडीए में आना चाहता था, मैंने मना कर दी, उन्होंने तो कह दिया परसों। तो ये उस बांडी संजय कुमार वाले के बाद एक और यू टर्न है ये, मुझे लगता है कि वो वाला मामला भी इनका चल नहीं पाया है, बांडी संजय कुमार वाले मामले से बात बनी नहीं।
अब या तो उसके पीछे यही है कि लिंक चूँकि दिल्ली से जुड़े हुए हैं, के कविता वाले मामले के शराब घोटाले से जुड़े हुए हैं, तो हो सकता है कि इनकी प्लानिंग ये हो कि वहाँ से कुछ क्लू मिले या उधर से कोई चीज़ निकल कर आए। और दूसरा, कांग्रेस को ये जो बार बार आरोप लगा रहे हैं कि साहब ये बीआरएस से सेटिंग है, उस बात का भी इन्होंने कंडम करने की कोशिश की है। दोनों तरफ दोनों तरफ से ही बात अपने सेटल करने की कोशिश की है। लेकिन कुछ चीजें अभी स्पष्ट नहीं हो पा रही है। हम और आप केवल अंदाजा लगा पा रहे हैं, कयास लगा पा रहे हैं, रणनीति क्या है वो समझ नहीं आ रही है कायदे से किसी को भी, चल क्या रहा है।
तो ये जो अभी हम देख रहे हैं हमारे पत्रकार बंधुओं की जो जागरूकता है और अचानक जो है वो आपस में मिले भी हैं और आपस में बिछड़े भी हैं, कुछ सपोर्ट कर रहे हैं, कुछ नहीं कर रहे हैं। और इनके साथ में जो एक अंतर्राष्ट्रीय शक्तियों का जो इनके साथ समावेश था वो भी कुछ टूटता हुआ सा दिख रहा है। क्योंकि आपको मैं ये जो दो केस हैं आप देखें कि सबसे पहले एक विषय आया जब Facebook का और वायर का आमना सामना हुआ, तो ये दोनों ही Leftists ग्रुप के हैं आप जानते हैं, और आपस में बड़ा इनका भाईचारा रहता था। और Facebook वर्सेस मेट, मतलब मेटा वर्सेस वायर, ये आपको पता है कि ये बड़ा इंटरेस्टिंग एपिसोड हुआ था।
हम्म, हम्म।
और अब जो है New York Times versus Chinese supported media, तो आपको लग रहा है कि ये पूरी कुछ वैश्विक शक्तियां जो हैं इसमें प्ले कर रही हैं।
इस इसमें मुझे हाँ।
और
इसमें मैं इसलिए भी आश्चर्यचकित हूं संजय जी कि अमेरिका में कोई एक्शन नहीं हो रहा है इन सब लोगों के खिलाफ। वहां पे भी इस तरह के मामले कई कई मीडिया से इनके कनेक्शन सामने आए हैं, लेकिन वहां पे अमेरिका में अमेरिकी एजेंसियों ने इस तरह में इसमें कोई इनिशिएट नहीं किया है। ये बड़ा आश्चर्यजनक है कि ऐसा क्यों है, क्योंकि चाइना का कहीं भी मामला घुस जाता है तो अमेरिकी एजेंसियां भी उस पर सक्रिय हो जाती हैं कि ये मामला चल क्या रहा है। क्योंकि चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी अगर वो पैसा दे रही है नोबेल राय सिंघम या किसी उसे डायरेक्ट दे रही है या इनडायरेक्ट सोर्सेज से मिल रहा है, उसमें उसमें उसे लेकर एक बड़ा दिलचस्प एक ग्राफिक आजकल बड़ा वायरल हो रहा है। उसमें एक वो जिसे बना, बना के दिखाया गया कि नोबेल राय सिंगल से कहाँ सिंघम से कहाँ कहाँ पैसा मिला, कैसे गया और फिर वो न्यूज क्लिक तक कैसे पहुंचा, वो बड़ा बड़ा क्लियर करता है इन चीजों को। वो बड़ा दिलचस्प है, समझने वाला है उसमें कि पैसा कहाँ से कैसे कैसे होते हुए आया। आठ करोड़ एक बार आए, अट्ठारह करोड़ एक बार आए, तेरह करोड़ एक बार आए, उसमें क्लियर किया गया है काफी चीजों को। लेकिन अमेरिका में एकदम से ये समझ में नहीं आया कि कैसे न्यूयॉर्क टाइम्स कायदे से कभी इस इस तरह की स्टोरी अगर देता है तो उसमें गवर्नमेंट को ऐसे हेज करने की स्थिति ज़्यादा रहती है। ये सारी चीज़ें ही बदलती हुई नज़र आ रही हैं जो अब तक ट्रेंड रहे हैं, जो चुनावों के समय में या किसी बड़े आंदोलन के समय में ये टूल किट सामने आते हैं, उनसे ये बिल्कुल अलग है। एक नई तरह की चीज़ें चलती हुई नज़र आ रही हैं। और देखिए शेखर गुप्ता, आप तो जानते होंगे शेखर गुप्ता इंडियन एक्सप्रेस के संपादक रहे हैं, हाँ, और द प्रिंट के मालिक हैं इस समय।
बहुत अच्छी तरह से, बहुत अच्छी तरह से।
और शेखर गुप्ता ने अपना स्टैंड चेंज कर लिया इस पे।
आए मैं हम्म।
शेखर गुप्ता ने न्यूज़ क्लिक वाले पे कोई वीडियो नहीं बनाया, कोई कमेंट नहीं किया, कोई ट्वीट नहीं किया। केवल वो जो वहां के वो एन राम है उसके हिंदा हिंदू वाले, उनका एक इंटरव्यू उनकी रिपोर्टर है उसने जरूर किया है इस मामले को लेके। बाकी शेखर गुप्ता ने इस मामले पर बिल्कुल चुप्पी साधी हुई है। रजत शर्मा इस पे कुछ नहीं बोला है, रजत शर्मा ने कुछ नहीं कहा है, रजत शर्मा भी चुप है। वरना रजत शर्मा ये सब लोग तो इनकी सारी जितनी भी पत्रकारों की संपादकों की बॉडीज हैं सभी से कहीं ना कहीं तरीके से जुड़े हुए हैं, ये भी सब चुप बैठे हुए हैं इस मामले में। तो क्लियर है इस मामले में कि कुछ लोग बहुत सतर्क हैं और कुछ लोग बहुत फूंक फूंक कर कदम उठा रहे हैं। रवीश कुमार ने जो है लगभग 12-13 घंटे लगाए इस पे बना कमेंट देने में, ये जो घटनाक्रम चला। सुबह साढ़े सुबह साढ़े छह बजे से शुरू हुआ घटनाक्रम और मैं रात वाला 9 बजे का लाइव अपना कर रहा था, तो मैंने उसमें कहा कि भाई रवीश कुमार का भी कोई ट्वीट नहीं आया है और ना कोई वीडियो। तो मेरे किसी सब्सक्राइबर ने कमेंट लिखा कि सर अभी अभी आ रहा है रवीश कुमार का वीडियो। उधर मैं लाइव कर रहा था तो रवीश का भी वीडियो उसी समय आ रहा था इस मुद्दे को लेकर। और वो वीडियो पता नहीं उसने कहाँ बनाया रवीश कुमार ने, एक कमरे में अंदर बैठ के और लैपटॉप सामने रख के बड़ी दबी हुई छुपी आवाज है, पता नहीं चोरी छिपे बनाया है कहाँ बनाया, वरना वो तो टेलीप्रॉम्प्टर पे अपना सारा स्क्रिप्ट लिखते हैं, सामने टेलीप्रॉम्प्टर पे पढ़ते हैं और हाथ में ऐसे रिमोट लेके ऐसे वो पढ़ते हुए बोलते हैं सारी कहानी। उस दिन पता नहीं क्यों लैपटॉप पे छुप के बना रहे हैं। सब सब लोग कहीं ना कहीं लोगों के मन में संदेह है, इन लोगों के मन में कि कुछ ना कुछ तो इसमें गड़बड़ हुई है और मामला लंबा जाने वाला है, क्योंकि जो यूआपा का इस्तेमाल हुआ है इससे वास्तव में एक, जैसे रवीश कुमार अपने शो में कहते हैं कि दहशत का माहौल है, तो <laughs>
दहशत का माहौल है। बताइए, ए, वो ए, एक खरबपति बिजनेसमैन ने केवल रवीश कुमार से बदला लेने के लिए एनडीटीवी को खरीद लिया। अब जिसके इस तरह के विचार हो उसके तो दहशत होगी होगी।
हाँ, वास्तव में नहीं, वो उनका ये तकिया कलाम पुराना है संजय जी। जब वो अपना कार्यक्रम करते हैं एनडीटीवी के उनके पुराने प्राइम टाइम शो देखे, उसमें अक्सर कहा करते थे कि दहशत का माहौल है, आप घर से निकलें आपके साथ क्या हो जाए कुछ पता नहीं। ये उनका एक तकिया कलाम है। तो लोग यहाँ दिल्ली में पत्रकार मजाक उड़ाते हैं आपस में कि भाई दहशत का माहौल है। वहाँ प्रेस क्लब में भी कुछ पत्रकार बाहर खड़े हुए थे जो अंदर नहीं गए थे, वो बताया जाता है वो बात यही चल रही थी कि भाई दहशत का माहौल है, सब इकट्ठे हो गए हैं यहाँ पर दहशत के माहौल में। तो फूंक फूंक कर कदम रखने वाली चीज है। और देखिए एक बड़ा दिलचस्प मामला हुआ, मैंने इस पर वीडियो भी बनाया अपने चैनल पे। यशवंत देशमुख को तो आप जानते होंगे, सी वोटर वाले, और यशवंत देशमुख एक तरह से मीडिया के बीच में एक न्यूट्रल व्यक्ति हैं।
जी। हम्म।
उनकी सभी पत्रकारों से बढ़िया सेटिंग है उनकी। वो अर्नब गोस्वामी के भी बिल्कुल करीबी हैं, आशुतोष के भी, रवीश कुमार के भी, रजत शर्मा के भी, क्योंकि टाइम टाइम्स नाउ वाले आज तक सभी लोग, आज तक वालों ने तो बाद में अपनी कंपनी बना ली, लेकिन सर्वे वो सबके लिए करते रहे और एडवर्टाइजिंग के जाने माने व्यक्ति हैं। तो आशुतोष कल ट्वीट कर रहे थे उसे लेके बार बार, परसों जिस दिन न्यूज क्लिक वाला मामला हो रहा था, तो उन्होंने तो साफ तौर पे कह दिया, उसमें आशुतोष को कोट करते हुए उन्होंने ट्वीट कर दिया था यशवंत देशमुख ने। उन्होंने कहा कि भाई आशुतोष जी, इस बात को तो मैं बिल्कुल भी मान नहीं मानूंगा कि आप, आप कुछ भी करें, आप यहां बैठ के अप, अपने चैनल पे कुछ भी कहिए, आप मोदी जी को गाली दें, कुछ भी एजेंडा चलाएं, लेकिन आप चीन से पैसा लेकर और चीन की लाइन को अगर फॉलो करेंगे और देश के खिलाफ लिखेंगे और चलाएंगे चीजें, तो सवाल तो आपके उठेंगे। तो फिर आशुतोष ने पूछा कि लेकिन ये कौन तय करेगा कि प्रोपेगेंडा कौन चला रहा है? तो उन्होंने कहा कि आप तय करो। <laughs> आशुतोष से कहा। इसे लेकर बड़े सोशल मीडिया पर बड़ी बज है। यशवंत देशमुख जो है वो अक्सर ये सत्य हिंदी वालों के चैनल पे आते रहते हैं अपने एनालिसिस लेके, और अच्छी डिटेल्ड वीडियो बनी है उनकी। लेकिन उन्होंने इस पे क्लियर कर दिया है मामला कि भाई जब मामला देश का है और इस तरह के मामले चाइनीज फंडिंग वाला मामला है तो हम किसी के साथ नहीं है बिल्कुल।
हम्म।
तो इसी तरीके से एक बड़ा वर्ग बता रहा हूं मैं आपको, खासतौर से जो लुटियंस मीडिया है उसमें एक बड़ा वर्ग जो है इसमें न्यूज क्लिक वालों को मामले को लेकर बड़े फूंक फूंक के कदम रख रहा है, कोई भी कमेंट करने से बच रहे हैं। अजीत अंजुम ने लाइव किया दो घंटे ढाई घंटे उस दिन जब ये न्यूज क्लिक वाला मामला सुबह चल रहा था, उन्होंने बीच में शो में दस बार कहा कि मैं एक बार फिर बता दूं कि ना मैंने कभी न्यूज क्लिक पे लिखा है, ना मैं उनके किसी शो में <laughs> ना मैं उनके किसी शो में गया हूं। तो, <laughs> तो अब वहां लोग उस पर कमेंट लिख रहे हैं, वो कह रहे हैं कि भाई आप बार बार क्यों बता रहे हो, क्या आपको भी डर है क्या? कि <laughs> उन्होंने कहा, एक साथी पत्रकार ने कहा, वो अजीत अंजुम बार बार जैसे आप अपने स्टाफ से बात करते हैं सामने कंसोल पे बैठे लोगों से, तो अजीत अंजुम भी कह रहे थे अरे भाई वो वीडियो दिखाओ, वो वाला क्लिप लगाओ, ये करो। तो वो दो दो तीन बार जब ऐसे देखा उन्होंने दाएं बाएं करके, तो उस, उनके पैनल में शामिल एक पत्रकार ने कहा कि अजीत जी मैं तो घबरा गया था कि जब आपने ऐसे देखा तो मुझे लगा कहीं दिल्ली पुलिस तो नहीं आके। <laughs> तो तो वो जो रवीश कुमार का डायलॉग है, दहशत का माहौल है, दहशत का माहौल है साहब, सब घबरा गए हैं। और
अभिसार शर्मा ने क्या सफाई दी? अभिसार शर्मा तो पुराने हैं, आप जानते हैं, वो तो बहुत
अभिसार सर, अभिसार शर्मा रवीश कुमार का चेला है और अब अभिसार शर्मा की तारीफ तो रवीश कुमार ने अपने वीडियो में भी की और अभिसार शर्मा ने तो यही कहा है कि भाई मैं तो जारी रखूंगा। अब यह है कि न्यूज क्लिक का तो बंद है अभी काम, तो उसने एक दो वीडियो अपने चैनल पे ही डाल दिए हैं संजय।
<laughs> मैंने यही लिखा था ट्वीट में कि भाई तू करेगा कहाँ से, ऑफिस में तो सील लग गई।
<laughs> नहीं, उसने उसका अपना, अपना, अपना यूट्यूब चैनल है अभिसार का, वो उस पर डालता रहता है वीडियो।
अच्छा।
और हाँ, उसने उस पर अपने चैनल पे अभिसार शर्मा के नाम से उसका अपना यूट्यूब चैनल है, उस पर डालता है वीडियो। उसने एक तो अपना यही विवरण डाला, लोग यही जानना चाहते थे क्या हुआ, तो उसमें अभिसार ने <laughs> शाम को अगले दिन आकर जब वीडियो बनाया, उसे मंगलवार की शाम को उसे छोड़ा गया था, उसने बुधवार की सुबह वीडियो बनाया अपना और उसमें यह कहा कि मैं एक चीज जरूर सबको बता दूं कि जो लोग मेरे घर पे आए थे पुलिस वाले, वो बड़े आर्टिकुलेट थे, अच्छे तरीके से पेश आए, और जब मुझे वहां थाने में ले जाया गया, लोधी रोड थाने पे ले जाया गया, तो वहां भी मुझे बहुत तमीज से और तहजीब से पूछताछ हुई, वरना लोग लिखने लगे थे कि यार वहां अंदर ठुकाई हो रही होगी अभिसार की, तो वो ये <laughs> मजाक करते हैं सोशल मीडिया पे साहब। यही तो सोशल मीडिया की एक निर्ममता कह सकते हैं आप, या उसकी खूबसूरती कह सकते हैं कि वहां हर इंसान अपनी मर्जी की चीजें लिखता है। तो उस, उन्होंने ये स्पष्ट किया कि भाई नहीं, मेरे साथ ऐसी कोई हरकत नहीं हुई, बड़े तमीज से पेश आए। हाँ, अलबत्ता जो सवाल पूछे गए, कई बार पूछे गए कि क्या आपने चाइना के मामले को आपने कवर किया है, उस पर वीडियो बनाए हैं कि हाँ मैंने बनाए हैं। क्या आपने शाहीन बाग को कवर किया था कि नहीं किया, कि आप किसान आंदोलन में गए थे कि नहीं गए, कि मेरे, मेरी वाइफ जो है वो कानपुर में जॉब करती हैं और मैं यहाँ दिल्ली में बच्चों के साथ रहता हूँ, तो मैं फील्ड में ज़्यादा नहीं जाता हूँ, मेरा तो एनालिसिस होता है, मैं यही एनालिसिस करता हूँ अपना, और अपने घर से ही वीडियो बनाता हूँ न्यूज़ क्लिक के लिए भी और अपने चैनल के लिए भी। तो अभिसार शर्मा ने तो ये कही, लेकिन अभिसार शर्मा जो है वो रवीश कुमार का चेला है, क्रांतिकारी पत्रकार है। उसने तो कहा है कि मैं दबूंगा नहीं और झुकूंगा नहीं, वो सब कहानी जैसे अक्सर कहते ही हैं, क्योंकि उनका यूएसपी ही वही है, उस चीज को जो नेचर को बदल देंगे उन्हें देखेगा सुनेगा कौन, वहीं से उनको फायदा है, उसी तरह का दर्शक वर्ग उनको फॉलो करता है।
और आम आदमी पार्टी की राजनीति अब किस ओर जाएगी?
आम आदमी पार्टी की राजनीति साहब, मुझे लगता है कि आम आदमी पार्टी की बात करने से पहले मैं आपसे ही पूछ लूं, इंडी अलायंस कहाँ गया सर? इंडी अलायंस का तो कोई जिक्र ही नहीं हो रहा है।
<laughs>
<laughs> इंडिया अलायंस है या खत्म हो चुका, उसका तो कोई प्लान ही नहीं बना। ये रैलियां हर स्टेट में करने वाले थे, आम आदमी पार्टी वाले भी उसमें शामिल हो रहे थे। कमलनाथ ने क्या मना कर दी भोपाल में रैली कराने से, तो वो तो बिल्कुल ही खत्म हो गई। तो आम आदमी पार्टी की भी वही कहानी है। आम आदमी पार्टी को भी दिख गया है कि अब तो पहले अपने आप को बचा लो, उसके बाद इंडिया अलायंस का देखा जाएगा। आम आदमी पार्टी का 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले बड़ा ही बुरा हाल होने वाला है, जहां तक मुझे मुझे लग रहा है। और अरविंद केजरीवाल को जो है थोड़ा सा आ, क्या कहना चाहिए कि डायरेक्ट अभी इसलिए हमला नहीं हुआ है अरविंद केजरीवाल पे, क्योंकि चीज़ें उस उस तरीके से अनफोल्ड होंगी तो बड़ा एक थोड़ा सा ये भी डर रहता है कि कहीं इसकी सिंपैथी ना मिल जाए, कुछ और चीज़ें ना हो जाएं। लेकिन जो सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि आम आदमी पार्टी को डायरेक्ट पार्टी क्यों नहीं बनाया गया, इसके बाद तो मुझे लग रहा है कि उसका उसका भी लीगल ग्राउंड तैयार हो रहा है, अरविंद केजरीवाल का भी नंबर लग सकता है। तो आम आदमी पार्टी का तो फ्यूचर इंडिया अलायंस से भी ज्यादा खतरनाक है।
हाँ जी हाँ, अभी तो सारे के सारे जो हैं वो अ, सनातन धर्म को गाली देते देते अब आजकल कास्ट सेंसस में बिजी हो गए हैं। अब तो राहुल भाई भी जो है वो पूरी तरह से कास्ट सेंसस के गीत गाने लगे हैं।
लेकिन संजय जी, कास्ट सेंसस वाले मामले, न्यूज क्लिक वाले मामले ने कास्ट सेंसस वाले को काफी ठंडा कर दिया है।
उनको अपने कांग्रेस पार्टी के इतिहास का कोई अब ध्यान ही नहीं है।
आप देखिए कि एक ही दिन खबर छपी है, अगले दिन सब गायब हो गई पन्नों से। फिर संजय सिंह आ गया, आज फिर छापे हैं। मुझे लग रहा है कि न्यूज क्लिक के लिए खबरों के लिए स्पेस ही नहीं बचेगा अखबारों में अगले कुछ दिन, जिस तरह का घटनाक्रम यहाँ चलने वाला है। और मुझे तो पता नहीं क्यों अचानक एक आईएएस रिटायर्ड अफसर हैं, वो अक्सर उनसे मैं सलाह लेता रहता हूँ, तो उन्होंने मुझसे कहा भी कि हर्ष जी भाई आप वो रोहिणी आयोग पे वीडियो बनाइए, रोहिणी आयोग की रिपोर्ट अब गवर्नमेंट सार्वजनिक करने जा रही है। <laughs> मैंने बनाया भी आज उस पर एक वीडियो। तो उन्होंने कहा कि आप उसकी निकालिए जो ओबीसी की जो सब कैटेगरीज बनाई गई हैं उसमें, और जिस तरीके से उसमें सिफारिशें की जा रही हैं और जो मीडिया से खबरें आई हैं, तो वो कह रहे थे कि वो अगर मोदी जी इस पार्लियामेंट के सेशन में अभी जो सर्दियों में होगा अगर कुछ ले आए उसके बारे में कुछ अच्छी प्लानिंग बना के, तो ये बिहार की जो जातीय जनगणना वाले रिजल्ट हैं सब धरे के धरे रह जाएंगे, कोई नहीं पूछेगा इन्हें।
हम्म। तो वो जिनकी सबसे संख्या भारी बता रहे हैं ना वो वो उन्होंने ही आज तक सारे के सारे जो है वो पूरे ओबीसी ब्लॉक के सारे रिजर्वेशन उन्होंने ही हड़पे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल सही बात है। और ये जो राहुल गांधी नारा दे रहे हैं, ये काशीराम जी का नारा है, आपको तो पता ही होगा इसकी जितनी संख्या भारी हाँ हाँ
हाँ, काशीराम जी का नारा दे रहे हैं, काशीराम जी की काशीराम जी की जयंती मना रहे हैं कांग्रेस वाले, तो सोचिए।
हाँ जी हाँ, मायावती इसलिए तो डरती है इनसे, मायावती तो इसलिए साथ नहीं चाहती इसमें इंडिया अलायंस इंडिया अलायंस में। इन्हें पता है कि कांग्रेस का अल्टीमेट टारगेट यही है कि मायावती का वोट बैंक खत्म करके और वापिस उसे लाया जाए अपने साथ। तो राहुल गांधी उसी लाइन पे चल पड़े हैं कि वो मंडल वाली पार्टियां और ये जो दलित मुस्लिम वाला तो पहले से ही चल रहा है उनका, वो मुस्लिम लीग, उन सब के साथ तो वो जुड़ ही रहे हैं और ये एक विफल कोशिश कर रहे हैं। दरअसल क्या है, इंडिया अलायंस वालों का एक दूसरे का ही वोट बैंक हड़पने के सब चक्कर में है। जो बीजेपी वालों का 28-30 परसेंट का वोट बैंक है संजय जी, वो पूरे ही देश में जहां जहां बीजेपी है वो बिल्कुल इंटैक्ट है, वो टूटता दिख नहीं रहा है कहीं। बाकी का जो है ये, उसमें ये सब एक दूसरे का हड़पने के लिए तैयार हैं।
इस समय कांग्रेस और अखिलेश बाबू में ये झगड़ा चल रहा है कि कांग्रेस ये क्लेम कर रही है कि मुसलमान तो सब हमारे साथ आ गए और अखिलेश बाबू कह रहे हैं कि यार तुम्हारे पास मुश्किल से दो सीटें हैं, उनमें से भी दोनों में से कांग्रेस की वजह से एक भी नहीं है।
पर्सनल है।
एक प्रमोद तिवारी की पर्सनल है और दूसरी जो है वो, वो वीरेंद्र जी जो है वो फरेंदा वाले, उनको सहानुभूति में मिल गई।
हम्म
पांच बार का हारा वीरेंद्र बेचारा,
हम्म हम्म।
तो वो पांच बार के हारे को सहानुभूति में मिल गई वो। तो ये दो दो सीटों वाले जो हैं वो कैसे समाजवादी पार्टी को चैलेंज कर रहे हैं, ये अखिलेश बाबू उनसे पूछ रहे हैं। ये कह रहे हैं नहीं अभी तो सारे के सारे आप देख लीजिए और जो भी सर्वे आ रहे हैं उसमें मुसलमान जो है वो राहुल गांधी को चाहते हैं। अब ये झगड़ा यूपी में कैसे निपटेगा इनका?
नहीं नहीं, यूपी में कोई झगड़ा है ही नहीं कुछ भी। आप देखिए, यहाँ इंडिया अलायंस का मतलब अखिलेश यादव है, उत्तर प्रदेश में तो कुछ होना नहीं है। राहुल गांधी ये कांग्रेस चाह के भी कुछ नहीं कर पाएगी। और अभी तो एक लेटेस्ट खबर ये आई है, यहाँ कुछ अखबारों ने छाप भी दी है उससे लेकर स्टोरी, कि प्रियंका गांधी को पहले लड़ाने की तैयारी थी रायबरेली से या अमेठी से, वो भी कैंसिल हो गया। अभी सुनने में आया है कि कुछ इनके लोग जो गए हैं बता रहे हैं कि हरिद्वार सीट से प्रियंका गांधी को लड़ाने का ऑफर आया है कांग्रेस की तरफ से कि हरिद्वार लोकसभा सीट से प्रियंका को लड़ाया जाए। तो यहाँ तो साफ है, उत्तर प्रदेश से मामला खत्म है, जीरो है, माइनस में जा रहे हैं यहाँ तो, यहाँ कुछ नहीं होने वाला है। अगर गांधी फैमिली यहाँ नहीं लड़ेगी तो ये रायबरेली और अमेठी पे भी कैंडिडेट उतारेंगे अपने अखिलेश यादव, ये तो पहले ही बोल चुके हैं। कुछ नहीं होने वाला यहाँ कांग्रेस का, कोई दबाव बनाने की स्थिति में ही नहीं है उत्तर प्रदेश
उत्तर प्रदेश में नहीं है और जो तीन चुनाव होने वाले हैं फिर उसमें क्या होगा?
नहीं, वहाँ तो कैंडिडेट सब लोगों ने डिक्लेयर कर दिए हैं। समाजवादी पार्टी ने भी मध्य प्रदेश में लिस्ट जारी की है, आम आदमी पार्टी ने भी जारी की है। वहाँ तो इंडिया अलायंस का खेल चल रहा है, वहाँ तो पूरा खुला, सब लोग अपनी मन मर्जी का खेल रहे हैं। <laughs> दू, ऐसा है ना, दूसरे के ग्राउंड में तो सब बैटिंग करना चाहते हैं जाके, अपने ग्राउंड में तो कहते हैं कि यार यहाँ सिर्फ मैं खेलूंगा, दूसरे का ग्राउंड है वहां तो, वहां तो कांग्रेस का ग्राउंड है, वहां तो आम आदमी पार्टी वाला भी खेलना चाहता है वहां भी, लेकिन जब पंजाब और यूपी की बात आती है तो कहते हैं कि नहीं नहीं यहाँ हम, हम ही बैटिंग करेंगे, आपको बैटिंग नहीं करने देंगे। तो कांग्रेस तो, कांग्रेस को तो समझ जाना चाहिए कि अंत में उसका होने वाला कुछ है नहीं। और कांग्रेस को तो मैं फिर वही कहता हूँ, कांग्रेस को तो जहां जिन स्टेट्स में वो अच्छी रही है, शायद तमिलनाडु में या फिर उधर की बात करें केरल में, वहां भी उसे कम मिलती है। चर्चाएं तो ये भी हैं कि कहीं ये ए आई ए डी एम के के साथ ना आ जाए वहां पे, क्योंकि डीएमके वाला इन्हें पांच सात आठ सीटें दस सीटें देगा, और जबकि ए आई ए डी एम के वाला इन्हें ज्यादा भी दे सकता है, बीस भी दे सकता है। ये भी चर्चाएं हैं। <laughs> क्योंकि ए आई डी एम के वालों की स्थिति बहुत ज्यादा खराब है वहां पे, तो उन्हें अगर कांग्रेस को ज्यादा सीट दे के कांग्रेस के साथ जाते हैं तो उन्हें उसमें फायदा हो जाएगा।
कांग्रेस का खुद का अपना वोट बैंक वैसे वहाँ है नहीं, वो तो खैर सारे के सारे अन्ना मलाई ने ध्वस्त कर दिया है वहाँ पर इनके इक्वेशंस।
अन्ना मलई ने काम बढ़िया किया है, बढ़िया, बहुत बढ़िया। और अन्ना मलई ने बताया जाता है कि दिल्ली में आके भी ये कह दिया कि अगर आप इस तरह का कोई पीछे हटने की बात करेंगे तो मैं इस्तीफा दे दूंगा, मैं अध्यक्ष नहीं रहूंगा। उसने तो बिल्कुल थ्रेट दे दी है पार्टी को कि जैसे मैं चलाना चाहूंगा वैसे ही चलूंगा, वरना मैं पार्टी में नहीं रहूंगा। वो मुझे लगता है कि बांदी संजय कुमार वाले मामले के लिए वो, वो उस, उस सरेंडर के लिए वो तैयार नहीं है अन्नामलाई बिल्कुल। और एक आईपीएस अधिकारी है वो, देखिए आप समझिए उसका एटीट्यूड भी एक मेन चीज होती है।
करेक्ट। नहीं, वो कर रहा है वाकई, उसके परिणाम दिख रहे हैं स्पष्ट।
हाँ हाँ, भीड़ उमड़ रही है उसे देखने के लिए, कुछ भी हो चाहे वोट ना मिले, लेकिन उसे लोग देखना चाहते हैं, अन्नामलई को सुनना चाहते हैं। आप उसके वो बयान जो वीडियो वो जारी करते हैं, आप जरा सुनिए, बहुत बेहतरीन बोलते हैं और बेबाक बोलते हैं। जिन मुद्दे बताइए <clears throat> जयललिता के खिलाफ बोलने की और पेरियार इन सब के खिलाफ बोलने की किसकी हिम्मत है वहां पे, तो खुल के बोलता है बेबाक तरीके से।
बिल्कुल। तो आइए फिर अब इसी बिंदु पर चर्चा को हम विराम देते हैं और यह आशा करते हैं कि ये जो एनफोर्समेंट डायरेक्टर का जो फोर्स पड़ रहा है, इससे हमारे भाई लोग जो हैं पंचमक्कार तत्व, वो उबर सकें। ईश्वर उनकी आत्माओं को शांति दे।
जी। जी।
आप सभी दर्शकों को बहुत बहुत धन्यवाद, हर्ष जी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।
नमस्कार।